नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी के डिमांड पर क्लास 11 का इकोनॉमिक्स का टॉप 40 MCQ टाइप क्वेश्चंस लेके आया हूं। दोस्तों, इस क्वेश्चन को बारीकी से समझिएगा और एक एक क्वेश्चन को अच्छे से कीजिएगा, क्योंकि ये सवाल जो है आप लोगों का बार बार जैक के द्वारा पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो दोस्तों, एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स एंड नोट्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। और साथ ही कुछ भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप हमें डायरेक्ट इंस्टाग्राम में सवाल पूछ सकते हैं। तो दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप लोग जाके जरूर उसे फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, एक एक क्वेश्चंस को देखते हैं और जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स के बीच इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, क्या पूछा गया, सांख्यिकी से अभिप्राय है। तो सांख्यिकी से क्या अभिप्राय है दोस्तों? तो सांख्यिकी के अंतर्गत हम लोग डेटा यानी आंकड़ा का भी बात करते हैं और इसमें स्टैटिस्टिकल मेथड का भी यूज करते हैं। तो यानी दोस्तों यहाँ पे बोथ वन एंड टू जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, समंक और सांख्यिकी विधियां दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसके अंदर से क्या और सवाल पूछे जा सकते हैं, तो याद रखिएगा सांख्यिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वर्ष हुआ, यह आपसे सवाल पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा सांख्यिकी शब्द का प्रयोग जो है आपका 1749 में, ठीक है, याद रखिएगा word statistics was used first used in which year पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा कब, 1749, ठीक है। तो याद रखिएगा क्या कि सांख्यिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1749 में जर्मनी के लेखक गॉटफ्राइड एकेनवाल ने किया था, इसलिए उन्हें सांख्यिकी का जन्मदाता, ठीक है, फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है। किसे? गॉटफ्राइड एकेनवाल को। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि भारतीय सांख्यिकी के जन्मदाता कौन है, फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक्स कौन है, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। जिन्होंने मॉडल पेपर वन मेरा देखा होगा उनको हर एक क्वेश्चन ईजी लगेगा, क्योंकि काफी जो है अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करके जो है एक घंटा का लगभग वीडियो होगा बनाया हुआ है। तो अगर आप लोग उस वीडियो को देख लेते हैं तो आपका कोई भी एग्जाम में आप लोग का जो है क्वेश्चंस बहुत कम ही छूटने का चांसेस रहेगा। तो प्लीज जाके उसको अभी देख लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। तो चलिए और एक क्वेश्चंस को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया है स्टैटिस्टिक्स इज यूज्ड, ठीक है, सांख्यिकी का प्रयोग किया जाता है। तो सांख्यिकी का प्रयोग किसके किसके द्वारा किया जाता है? साइंटिस्ट के द्वारा किया जाता है, इकोनॉमिक्स के द्वारा किया जाता है, बिजनेसमैन, सभी के लिए जो है इनका डेटा का यूज किया जाता है आगे के जो है प्लानिंग के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, बाय ऑल ऑफ देम जो होगा करेक्ट होगा, यानी वैज्ञानिकों के द्वारा, अर्थशास्त्रियों के द्वारा, व्यवसायिकों के द्वारा, इनमें से सभी जो होगा सभी के द्वारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है कि from which Latin word statistics is statistics been derived, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा पूछा क्या गया है, हिंदी में भी देख लीजिए यहाँ पे कि सांख्यिकी शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से लिया गया है। तो सांख्यिकी शब्द जो है लैटिन भाषा के शब्द से लिया गया दोस्तों, तो याद रखिएगा यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टेटस जो है आप देख रहे हैं ये आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। देखिए सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स लैटिन शब्द स्टेटस से लिया गया जिसका अर्थ होता है राजनीतिक क्षेत्र, याद रखिएगा ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में देख सकते हैं क्या पूछा गया।
कि data collected by the invigilator, ठीक है, इन्वेस्टिगेटर इज कॉल्ड। तो देखिए यहाँ पे कलेक्टेड करने का बात किया रहा है, यानी आप जाके स्वयं जाके घर घर जाके कलेक्ट कर रहे हैं डेटा को, तो वो डेटा क्या कहलाती है, अनुसंधानकर्ता जो स्वयं जो आंकड़े को संग्रहित करती है वो कौन सा आंकड़ा कहलाती है, तो आप सभी को मालूम होना चाहिए वो कहलाती है प्राइमरी डेटा। वो क्या कहलाती है, प्राइमरी डेटा यानी प्राथमिक आंकड़े कहलाती है। तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि तो सेकेंडरी डेटा किसे कहते हैं, एग्जाम्पल के साथ नीचे कमेंट कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए एकदम चैप्टर वन से जो है आपका लोग आप लोगों का जो है बहुत सारे क्वेश्चंस जो है उसी में से देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आप लोग क्वेश्चंस को अच्छे से कीजिएगा, चैप्टर वाइज वीडियो भी चाहिए होगा तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। क्या पूछा गया, the word statistics is used in. तो दोस्तों आपका ये जो वर्ड होता है स्टैटिस्टिक्स, सांख्यिकी शब्द का जो है सिंगुलर सेंस में भी यूज किया जाता है और प्लूरल सेंस में, में भी यूज किया जाता है। तो एक वचन और बहुवचन इनमें दोनों ही जो होगा करेक्ट होगा, बोथ वन एंड टू यहाँ पे आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्या पूछा गया, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अच्छे से समझिएगा दोस्तों, ठीक है। देखिए if if from the population some selected units are studied then it is called as, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा इसको हम कहते हैं सैंपलिंग इन्वेस्टिगेशन के अंतर्गत आएगा, ठीक है। यानी यदि समग्र में कुछ चुनी हुई इकाइयों का अध्ययन किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं प्रतिदर्श अनुसंधान। दो, दोस्तों ये प्रतिदर्श अनुसंधान का क्वेश्चन जैक में बार बार रिपीट होते रहा है, हर साल ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो आखिर इसको आसानी से हम लोग कैसे याद रख सकते हैं और कैसे पहचानेंगे, तो दोस्तों याद रखिएगा ये जो प्रतिदर्श सर्वेक्षण होता है तो इस सर्वेक्षण की विधि जिसमें जो है संपूर्ण में से चुने हुए अंश यानी प्रतिदर्श कहा जाता है, यानी बहुत कुछ आपके पास आंकड़ा उपस्थित होता है उसमें से आपको चुनना पड़ता है, ठीक है, और उसी का सर्वेक्षण किया जाता है और उसके आधार पर निकाले गए निष्कर्ष को संपूर्ण पर ही लागू कर लिया जाता है। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों आप सभी जानते हैं कि घर में जो है, घर में सबका घर में जो है मम्मी क्या बना रही है, चावल, ठीक है, और वहां पे चावल बनते हुए देखते हैं आप लोग तो जो है क्या देखते हैं हम लोग कि चावल बनते हैं तो उसमें चेक करने के लिए क्या पूरा चावल का ही जो है चावल पका है या नहीं पका है, उसके लिए क्या किया जाता है, पूरा चावल को निकाल के एक एक दाना चेक करते हैं, क्या उसमें से दो तीन दाना निकाल के हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो उसमें से हम लोग क्या करते हैं, दो तीन दाना निकाल के चेक करते हैं, फिर उसको देख के जो है समझ जाते हैं उसको कि इसमें से जो है चावल अच्छे से पका है या नहीं पका है। तो यानी अगर एक दो दाना में से हमको पता चल गया कि ये पका है तो हम समझ जाते हैं कि ये जो है पूरा पूरी जो है चावल पका हुआ है, ठीक है। यानी याद रखिएगा घर में जब चावल जो माँ चावल पकाती है तब जो है वह चावल अच्छे से पका है या नहीं है, यह पता करने के लिए चावल के दो तीन दानों को पीस कर जो है पता कर लेती है कि चावल पका है या नहीं पका है। तो इसे ही कहते हैं सैंपल यानी प्रतिदर्श। समग्र का अध्ययन करने के लिए जो है उनमें से कुछ इकाइयों का आधार पर निष्कर्ष निकाला जाता है। तो ऐसा जहां जहां हम आंकड़ों पर करते हैं ये चीज जो इंप्लीमेंट करते हैं तो ये आप लोग का प्रतिदर्श कहा जाता है, आपका सैंपलिंग कहा जाता है। और एक एग्जाम्पल के लिए दोस्तों ले सकते हैं, जैसे अलग अलग व्यक्ति का अलग अलग ब्लड ग्रुप होता है, तो आपके ब्लड ग्रुप जब आप जांच कराने गए थे, ठीक है, तो आपका ब्लड ग्रुप जांच कराने के टाइम क्या डॉक्टर आपका पूरा खून निकाल के जांच किया था या फिर आपका दो तीन बूंद निकाल के जांच किया, ठीक है। तो एक डॉक्टर जो है रक्त की कुछ बूंदों का परीक्षण करके जो है व्यक्ति का क्या कर लेता है, ब्लड ग्रुप का, पूरा ब्लड ग्रुप का वो जांच करके ज्ञान ज्ञान जो है उनको मिल जाता है कि आपका कौन सा ब्लड ग्रुप है, ठीक है। तो ये जो है पूरा में से कुछ अंश लेके आप उसका पूरा का संपूर्ण का अगर निष्कर्ष निकालते हैं तो इसे यही कहलाता है आपका प्रतिदर्श में, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं क्या दोस्तों, सैंपलिंग इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। तो याद रखिएगा इसको, ठीक है। यदि समग्र में यानी टोटल में कुछ चुनी हुई इकाइयों का अध्ययन किया जाता है तो उसे हम कहते हैं प्रतिदर्श अनुसंधान। इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दे, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका पूछा गया है सेंसस मेथड इज, ठीक है। तो सेंसस मेथड क्या होता है दोस्तों, बहुत अच्छे तरह से आप लोग पढ़े हुए हैं, मैंने मॉडल पेपर में बताया था कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, suitable where units of universe are not homogeneous, ठीक है। यानी हिंदी में देख लीजिए क्या होगा कि उपयुक्त जहां समग्र की सभी इकाई जो है एक रूप ना हो वहां पे संगणना विधि का उपयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए पूछा क्या गया है, मेथड्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन आर, तो दो टाइप का मेथड्स आप पढ़े, एक डायरेक्ट होता है और एक है इनडायरेक्ट, ठीक है। तो ऑप्शन जो होगा फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि according to tally bar which symbol indicates frequency of five, ठीक है। देखिए यहाँ पे आ, देख के आपको पांच जो है आप तो जानते हैं, क्लास नाइन में भी आपने बनाया एक दो तीन और ऐसे करके आप पांच करने के लिए दाएं या बाएं सब कर देते हैं। तो आपको फंसाने के लिए देखिए दोनों ही फिगर में आपको फंसाने के लिए किया गया, लेकिन इसको थोड़ा सा समझ लीजिएगा तो आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा। देखिए तो देखिए पहली जो चार जो लकीर होगा दोस्तों, पांच लिखा है ना, तो उसमें जो पहली जो चार लकीर होंगे वो लंबवत होती है, यानी सीधे सीधे लंबवत होती है, और पांचवी जो है दोस्तों वो पंक्ति से चार ऊर्ध्वाधर रेखाओं पर तिरछी, कैसे जाएगी तिरछी, इधर से जाएगी या बहुत किसी स्टूडेंट का डाउट है इधर से जाएगी, ठीक है। तो याद रखिएगा जो ये चार लंबी लंबी डंडियां हैं उनमें अगर हमको पांच सौ करना है तो ऊर्ध्वाधर रेखाओं में तिरछी और एक रेखा खींचते हैं। लेकिन याद रखिएगा ये जो है पहली पंक्ति, पहली पंक्ति कहाँ है, यहाँ है ना, पहली पंक्ति के सिर से चौथी पंक्ति के नीचे, चौथी पंक्ति के नीचे तक जाता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे पांच बोला था तो पांच के लिए आपका कौन सा ये हो जाएगा, एक दो तीन चार, पांच के लिए इस कोना से इस कोना तिरछी लाइन खींचते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसको याद रखिएगा दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट जान के भी इस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन पे देखते हैं क्या पूछा गया। क्वेश्चन नंबर टेन को थोड़ा सा आप लोग जो है समझ के कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन आप लोग को हो सकता है, तो कंफ्यूजन नहीं रखना दोस्तों, एकदम आसान भाषा में बता दे रहा हूं, ठीक है। When both lower and upper limit are considered, such series is called, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है पूरा तरीका से जो दिया नहीं है दोस्तों, यहाँ पे बोल दिया डायरेक्ट कि both lower and upper limit are considered such series is called. तो यहाँ आपके पास दोस्तों पहला है इंक्लूसिव सीरीज, दूसरा है एक्सक्लूसिव सीरीज, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जब पूरा डेटा ही नहीं दिया है तो हमको यहाँ पे इंक्लूसिव सीरीज के बारे में आप क्या जानते हैं कि इंक्लूसिव सीरीज में जो है आपका लिखा रहता है, यहाँ अगर इंक्लूसिव सीरीज होता दोस्तों तो यहाँ लिखा रहता कि upper limit of the previous class interval does not repeat in the lower limit of the next class interval. तो इसको हम कहते हैं इंक्लूसिव सीरीज, ठीक है। यानी दोस्तों इंक्लूसिव सीरीज में क्या होता है, जीरो से अगर नौ दिया है तो उसके बाद वाला जो लास्ट वाला जो है वो फिर से रिपीट नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद फिर यहां से स्टार्ट हो जाएगा दस से उन्नीस, फिर यहाँ पे फिर लास्ट वाला रिपीट नहीं होगा, फिर स्टार्ट होगा कहां से, बीस से उनतीस। तो इसको हम कहते हैं क्या, इंक्लूसिव सीरीज, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ लाइन लिखा है कि डज नॉट रिपीट, ठीक है, यहाँ पे तो लिखा हुआ नहीं है क्वेश्चन में कि upper limit of the previous class interval does not repeat in the lower lower limit of the next class interval, ठीक है, नहीं लिखा है ना इस क्वेश्चन में पूरा। तो दोस्तों यहाँ पे हम इंक्लूसिव सीरीज तब ठीक नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर दोस्तों यहाँ पे नहीं लिखा उस तरह से तो हम समझ जाना है हमको यहाँ पे क्या है, मेरा ये जो होगा एक्सक्लूसिव सीरीज होगा। क्यों दोस्तों, यहाँ पे जब आपका इस तरह से लिख दिया जाए, कंसिडर करते हैं, तो हम लोग डायरेक्ट उसको एक्सक्लूसिव सीरीज पे रखते हैं। और एक्सक्लूसिव सीरीज पे क्या होता है दोस्तों, हम लोग जो आंकड़ा को इस तरह सजाते हैं, जीरो से पांच, फिर इसी जो लास्ट वाला है उसको फिर से रिपीट करेंगे, पांच से दस, फिर दस से पंद्रह, ऐसे रिपीट किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, इस पे कंफ्यूजन नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। जिस सीरीज में लोअर यानी लोअर यानी लोअर को किससे दिखाते हैं, एल वन, और अपर यानी एल टू, दो लिमिट दिया रहे तो उसे हम लोग डायरेक्ट अगर दिया रहे तो उसे हम लोग एक्सक्लूसिव सीरीज मान लेते हैं। अगर क्वेश्चन में जो मैंने बताया लाइन वो अगर लिखा रहता तब हम लोग जो है इंक्लूसिव सीरीज कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग का ये डाउट हो सकता है क्वेश्चन इनकम्प्लीट किया गया, तो यहाँ पे आप मान लीजिएगा इसको क्या एक्सक्लूसिव सीरीज होगा, ठीक है। और दोस्तों आप लोग का डाउट चल रहा होगा कि सर आप तो इस तरह से दिखा रहे हैं इसको तो कंटिन्यूस सीरीज भी हम कहते हैं। तो दोस्तों कंटिन्यूस सीरीज तब कहते हैं हम लोग जब आपका इस डेटा के साथ क्या दिया रहता, फ्रीक्वेंसी भी दिया रहता तब, ठीक है। तो क्लास इंटरवल के साथ अगर फ्रीक्वेंसी दिया रहता तब हम उसको जो है आपका कंटिन्यूस सीरीज के अंतर्गत दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक्सक्लूसिव सीरीज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, लेकिन जो मैंने लाइन बताया अगर वो लाइन इस पे लिख दिया जाता तो आपका इंक्लूसिव सीरीज यहाँ पे करेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो अभी आप लोग को क्लियर रखना है कि ये एक्सक्लूसिव सीरीज हो जाएगा। यहाँ पे हिंदी मीडियम वाले थोड़ा सा देख लीजिएगा, जब निम्न तथा उच्च दो सीमा, निम्न सीमा को एल वन से डिनोट करते हैं और उच्च सीमा को एल टू से डिनोट करते हैं, का ध्यान दिया जाता है तो ऐसी श्रेणियों को क्या कहा जाता है, अपवर्जी जो है श्रेणी कहते हैं, ठीक है। और समावेशी के बारे में मैंने बताया कि इसमें जो है सीरीज बार बार रिपीट नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन भी थोड़ा समझने वाला क्वेश्चन है, इसको भी अच्छे समझ के जाइएगा।
क्या बोला है? रेंज इज द, ठीक है, तो रेंज इज द पूछा गया दोस्तों, यानी पारस के बारे में पूछा गया, पारस क्या है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने बताया था मॉडल पेपर में आप लोगों को, जब आप दुकान जाते हैं दुकानदार के पास कपड़ा खरीदने के लिए, तो आप दुकानदार को क्या बोलते हैं कि दुकानदार आपसे पूछते हैं कि कितना रेंज का कपड़ा चाहिए, तो आप बताते हैं ना कि मुझे 500 से 800 के रेंज के बीच का कपड़ा दीजिए। यानी दुकानदार समझ जाते हैं आपकी बात से कि 500 से 800 आपने कहा, ठीक है, यानी आपने बता दिया कि 500 रुपए से कम भी नहीं होना चाहिए और 800 से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपने जो है दुकानदार जब आपसे पूछा कि रेंज बताइए, तो आपने एक क्या बताया, एक मिनिमम लिमिट बताया और एक मैक्सिमम लिमिट बता दिया, बताया ना, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि इकोनॉमिक्स में जो है रेंज क्या होता है, तो किसी भी श्रृंखला सीरीज में जो स्मॉलेस्ट और ये जो स्मॉलेस्ट और जो लार्जेस्ट नंबर का डिफरेंस होता है वो रेंज कहलाता है, ठीक है। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर का जो अंतर होता है उसी को हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं। यानी सबसे छोटा और सबसे बड़ा संख्या का अंतर क्या कहलाता है, पारस कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट नंबर पे ही लिख दिया गया difference between largest and the smallest observations, ठीक है, तो वन करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसका समझ में आ गया, इसको गलत मत कीजिएगा एग्जाम में, अच्छे से समझ के जाइएगा। अधिकतम एवं न्यूनतम परीक्षणों के बीच अंतर। दोस्तों अगर वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज जो है लाइक और कमेंट करके फीडबैक दीजिएगा ताकि अधिकतर स्टूडेंट्स तक वीडियो पहुंच पाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगर इसी तरह से आसान भाषा में समझना है तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, आगे क्वेश्चंस भी आप लोग के लिए लेकर आऊंगा। दोस्तों इसमें और कुछ चीजें हैं आप लोग याद रखिएगा। इसको जो है कभी-कभी क्वेश्चन में न्यूमेरिकल टाइप में भी दे दिया जाता है, तो इसका फॉर्मूला आर ऐसे लिखा जाता है, यहाँ पे देखिएगा एल माइनस एस लिखा जाता है। तो ये वाला भी रेंज में डायरेक्ट आप लोग को ऑप्शन में दे सकता है। तो याद रखिएगा आर मतलब हो गया रेंज, एल मतलब हो गया आपका लोएस्ट नंबर और एस मतलब जो हो गया आपका, यहाँ पे एल मतलब हो गया आपका लार्जेस्ट नंबर और यहाँ पे एल मतलब हो गया आपका स्मॉलेस्ट नंबर, ठीक है। यानी range R equals to largest item minus smallest item, ये इसका फॉर्मूला होता है रेंज का, ठीक है। इस फॉर्मूला को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा कॉपी पे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 देख सकते हैं क्या बोला गया है, the class mid point is equals to, ठीक है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने काफी अच्छे से बताया था आप लोगों का मॉडल सेट 1 में। क्या बताया था कि यहाँ पे आंसर होगा आपका the average of upper class limit and lower class limit, ठीक है, उसी को हम कहते हैं द क्लास मिड पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी एक वर्ग का मध्य बिंदु बराबर है, एक वर्ग का मध्य बिंदु बराबर है उच्च वर्ग सीमा और निम्न वर्ग सीमा के औसत के बराबर। इसका फॉर्मूला कैसे निकालते हैं, mid value equals to L one plus L two by two, है ना। चलिए दोस्तों इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 देख सकते हैं, इजी क्वेश्चन पूछा गया, अभी हम लोगों ने उसके बारे में डिस्कस किया। क्या बोला है, मिड वैल्यू यानी मध्य बिंदु। तो इसकी गणना के लिए निम्नतम सीमा यानी लोअर लिमिट, लोअर लिमिट को किससे डिनोट करते हैं, एल वन से, एवं उच्च सीमा अपर लिमिट को डिनोट करते हैं आपका एल टू से, ठीक है।
तो यहाँ पे L1 और L2 को जोड़कर दो से भाग देकर क्या निकाला जाता है, आपका मिड वैल्यू निकाला जाता है। तो यहाँ पे देखिए L1 जो है लोएस्ट आपका क्या दिया गया लिमिट, लोएस्ट लिमिट दिया गया है 60, ठीक है, फॉर्मूला में प्लस होता है, और आपका जो यहाँ पे अपर लिमिट दिया गया वो दिया गया आपका 80, ठीक है, और दोनों को जोड़ के किससे भाग देना, दो से। तो यहाँ पे जब दोनों को जोड़ के भाग दीजिएगा दो से तो आपका कितना आंसर निकल जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पे आठ होगा, यहाँ पे 140 और भागा देंगे तो इसका निकल जाएगा आंसर दोस्तों 70, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसी तरह से आप लोग को निकालना है, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन रहेगा। इस तरह से आप लोग का एक क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 देख सकते हैं क्या पूछा गया है, an orderly management of data in rows and column are called. पंक्तियों और स्तंभों में के रूप में समंकों की क्रमबद्ध व्यवस्था क्या कहलाती है। तो दोस्तों याद रखिएगा, किसी भी आंकड़ा यानी जब किसी आंकड़ा डेटा को रोज, आप दोस्तों रोज और कॉलम का अंतर को समझ लीजिए। जब आप इस तरह से इस तरह से लाइंस खींचते हैं तो उसको हम कहते हैं रोज। क्या कहते हैं दोस्तों, रोज कहते हैं, ठीक है। और जब आप जो सीधा सीधा लाइन खींचते हैं, ठीक है, याद रखिएगा रोज कैसी होती है, रोज जो होती है आपका लेफ्ट टू राइट, रोज कैसे बनता है, लेफ्ट से राइट की ओर, ठीक है। और जो कॉलम होती है वो कैसी बनती है, अप से डाउन, अप से डाउन की ओर, अप से डाउन की ओर, ठीक है, याद रखिएगा। अब दोस्तों इसका मतलब समझ लेते हैं जो क्वेश्चन में पूछा गया। जब किसी आंकड़ा डेटा को रोज यानी पंक्ति, कॉलम यानी स्तंभ यानी सूचना के तालिका के रूप में हम जब प्रस्तुत करते हैं तो उसे सारणीकरण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, सारणीकरण कहते हैं। उसे हम लोग कहते हैं टेबुलेशन कहते हैं। इसको नोट कर लीजिएगा, अलग-अलग जगह अलग-अलग आंसर बताया जाएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट्स के साथ चलिएगा तो आप लोग का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, टेबुलेशन कहते हैं, ठीक है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सारणीयन जो होगा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते देख, देखिए यहाँ पे फ्री फॉकेट का और एक उस तरह से क्वेश्चन दिया गया। यहाँ पे फिर से आप लोग का मिड वैल्यू निकालने बोला गया है, तो क्या फॉर्मूला लगाते हैं, लोअर लिमिट प्लस आपका upper limit by two, mid value का फॉर्मूला होता है, बताए थे ना। तो यहाँ पे लोअर लिमिट है आपका 50, अपर लिमिट है 70, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू जोड़ दीजिएगा 120 को दो से भागा देंगे तो मेरा निकल जाएगा 60, इसका करेक्ट आंसर। तो 60 यहाँ पे कहाँ है, ऑप्शन नंबर 3 पे है, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए a graph of cumulative distribution function is known as, तो ओजाइव कहते हैं इसको, ऑप्शन नंबर 1 जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी एक ग्राफ जो संचय आवृत्ति को रूप में जो है दिखाता है उसको हम क्या, क्या कहते हैं, बताए थे ना आप लोग को, उसको कहते हैं तोरण चित्र, ठीक है। आप लोग क्लास 10 में भी बनाए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया 17 नंबर पे, अब बार डायग्राम इज, तो बार डायग्राम कैसा होता है दोस्तों, तो आप लोग पढ़े हुए हैं, आप लोग को बताया गया इस पे मॉडल सेट 1 पे, आप लोग जाके अच्छे से उसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो ये जो होती है वन डायमेंशनल फिगर होती है, कैसा होती है दोस्तों, वन डायमेंशनल फिगर होती है, एक विमीय आरेख होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The objective of diagrammatic representation of data, ठीक है, आंकड़ों के चित्र निरूपण का उद्देश्य क्या है, तो इसको हम कहते हैं प्रेजेंटेशन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, प्रेजेंटेशन यानी प्रस्तुतिकरण कहते हैं। ऑप्शन 2 जो होगा करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया the total angle of the centre of the pie diagram. तो पाई डायग्राम जो है सर्कल के रूप में शो करते हैं और कहीं से भी एंगल बनाएंगे दोस्तों तो वहां जानते हैं आप टोटल एक पाई का जो टोटल एंगल होता है वैल्यू कितना होता है 360 होता है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर 2 360 यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यानी एक पाई आरेख का केंद्र पर कुल कितने कोण होते हैं, 360 डिग्री का कोण बनते हैं। देखिए और एक क्वेश्चन पूछा गया, इसको भी हम कहेंगे क्या, क्वेश्चन नंबर जो 20 है इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे on the the basis of the median, location of median बोला गया है माध्यिका की गणना के आधार पर, तो यहाँ पे बनता है ओजाइव जो है कर्व बनता है, यानी आपका ओजाइव वक्र यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अब जो है आप लोग का बुक टू से क्वेश्चन दिया गया, 20 क्वेश्चन रहेगा आप लोग का बुक वन से और 20 क्वेश्चन रहेगा आप लोग का बुक टू से, ठीक है। तो बुक टू को भी आप लोग अच्छे से तैयारी करके जाएगा, उसको लेकर भी चैप्टर वाइज वीडियो इसके बाद अगर आप लोग का डिमांड रहा तो जरूर आएगा, ठीक है। यहाँ पे बोला कि agricultural activity are related to which sector, तो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी जो है किस सेक्टर से संबंधित है, तो बिल्कुल सही पकड़े, प्राइमरी सेक्टर से संबंधित है, ठीक है। तो आप लोग जो है एग्रीकल्चर में आपका चाहे आप मत्स्य का पालन करिए, चाहे आप यहाँ पे कृषि कीजिए, वो सारा चीज किस में आ जाएगा, प्राइमरी एक्टिविटी के अंतर्गत आ जाएंगे। तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि सेकेंडरी जो है उसका एग्जाम्पल क्या होगा और टर्सरी जो सेक्टर है, तृतीय क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र का आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या क्या इसके अंतर्गत आता है। देखते हैं कितने बच्चे जो है अच्छे से इसको प्रैक्टिस किया हुआ है। क्लास नाइन का एकदम ईजी क्वेश्चन है, ये क्लास नाइन में इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ा हुआ था, ठीक है। तो देखते हैं कितने बच्चे करते हैं, जिनका करेक्ट होगा उन्हें लाइक किया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे पूछा गया इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस ऑन, तो ये हर एक बच्चे को मालूम होना चाहिए कि भारत की आज भारत कब आज़ाद हुआ था, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भारत को स्वतंत्रता कब मिली थी, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर पूछा गया है, when was the first data census collected during British India. तो ब्रिटिश इंडिया का टाइम का बात किया दोस्तों, तो यहाँ पे 23 का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1881 को ये चीज हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। ब्रिटिश काल के दौरान भारत की प्रथम जनगणना हुई थी अठारह सौ इक्यासी पे, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है और इस बार भी आप लोग का शायद मॉडल पेपर में दिया गया, which year regarded as the great year of great divide, ठीक है। तो इसको जो है आप लोग याद रखिएगा 1921, कौन सा डेट, 1921 महाविभाजन का वर्ष इसको कहते हैं। अगले बार सब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन दिया गया था। देखिए एक कुछ कैनाल से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, कैनाल वाला जो है आप लोग का टॉपिक में इसके बाद लेके आऊंगा, ठीक है। स्वेज कैनाल है और भी कई कैनाल्स है उसके बारे में, नहर के बारे में। तो यहाँ पे बोला गया Suez canal was open for transport in, ठीक है। तो स्वेज कैनाल जो है कब जो है स्वेज नहर को परिवहन के लिए कब खोला गया था, तो याद रखिएगा परिवहन के लिए 1869 में खोला गया था, ठीक है। कि तो यहाँ ऑप्शन नंबर थ्री जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 देख सकते हैं क्या पूछा गया है, what was the duration of second India second plan, ठीक है। तो दोस्तों दूसरी योजना पूछा गया है कब कब से कब तक चली थी दोस्तों, तो याद रखिएगा 19 जो है आप लोग का याद रखना जरूरी है कि आप लोग पहला वाला तो याद जरूर रखिएगा, कब था? 1951 से लेकर 1956 तक चला था। तो ऑफकोर्स पाँच पाँच साल तक होती है, तो पाँच साल में फिर कब से स्टार्ट होगी? 1956 से लेकर 1961, ठीक है। तो सेकंड जो है इंडिया सेकंड प्लान कब से कब तक था? 1956 से लेकर 1961 तक जो है ये था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें सबसे बड़ा रोल निभाने वाले कौन थे? प्रशांत चंद्र महालनोबिस का इसमें बहुत बड़ा योगदान था और इसमें उन्होंने जो है भारी उद्योगों के विकास पर काफी ज्यादा बल दिया था। और प्रशांत चंद्र महालनोबिस जो है भारतीय सांख्यिकी के पिता के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए इसको भी याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए हिंदी में भी बोला गया था दूसरी योजना की अवधि क्या थी, तो ये वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या बोला गया? When was NITI Aayog constituted, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो अभी ज़्यादा पूछा ही जाएगा, ठीक है। आगे तो जानते हैं योजना आयोग था, अब जो है उसको नीति आयोग कर दिया गया। तो ये कब नीति आयोग बना दोस्तों, तो याद रखिएगा एक जनवरी 2015 को, ठीक है। एक जनवरी 2015 ऑप्शन टू जो है करेक्ट हो जाएगा। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं दोस्तों, आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, जरूर कमेंट करके आंसर बताइएगा, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और नीति आय, नीति का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर जो है transforming India, national institution for transforming India, याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो देश में आर्थिक नीति आयोग कब बना था दोस्तों? तो एक जनवरी 2015 को। नेक्स्ट क्वेश्चन इजी क्वेश्चन पूछा गया, जीडीपी स्टैंड फॉर, तो जीडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Gross domestic product, correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हिंदी में कहते हैं इसको हम लोग सकल घरेलू उत्पाद, जीडीपी को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 पूछा गया है, who is the father of green revolution, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन पूछा है और यहाँ पे जो है खाली जो है भारतीय जो है भारतीय नागरिकों यानी भारतीय महान हस्तियों के नाम दिए गए हैं, यहाँ पे फॉरेन का कंट्री का नाम नहीं दिया गया, ठीक है। अगर विदेशी में कहा जाता तो कौन है फर्स्ट ग्रीन रेवोल्यूशन का, तो इंडियन रेवोल्यूशन का बात करें, इंडियन ग्रीन रेवोल्यूशन का, तो इसमें योगदान था किनका? एम एस स्वामीनाथन का, और उन्हें जो है father of Indian green revolution कहा जाता है। तो अगर खाली आपको पूछा जाता who is the father of green revolution, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होता, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। ये तो है भारत में हरित क्रांति के जनक जो है आपका एम एस स्वामीनाथन है, लेकिन केवल अगर आपसे पूछा जाए कि हरित क्रांति के जनक कौन है तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं दिया हुआ दोस्तों, अगर वो दिया रहता तो उसे हम लोग टिक लगाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया the statement agriculture is soul of India, ठीक है। तो जानते हैं हम लोग इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, महात्मा गांधी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे गरीबी हटाओ का नारा जो है इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया था। इसमें जो सुंदरलाल बहुगुणा जो देख रहे हैं, ये जो सुंदरलाल बहुगुणा है चिपको आंदोलन से संबंधित है, जिसमें इन्होंने काफी बड़ा भूमिका निभाया था उत्तराखंड में, ठीक है। उत्तराखंड के जो चमोली डिस्ट्रिक्ट है वहां पे इनका बहुत बड़ा योगदान रहा था। किसके लिए? आपका चिपको मूवमेंट जो चला था पेड़ पौधों को बचाने के लिए, लोगों ने अपना जो है बॉडी को जो है पेड़ के साथ जो है लगा के रखा हुआ था ताकि कोई भी पेड़ ना काट सके। और ये जो दादा भाई नौरोजी देख रहे हैं, ये जो आप जानते हैं दो तरीके के जो हमारे जब स्वतंत्रता संग्राम चला था उसमें एक नरम दल एक गरम दल था, दोनों जो है इन्हीं को काफ़ी ज़्यादा मानते थे और इनका काफ़ी बड़ा जो है भारतीय इतिहास में इनका योगदान रहा है भारतीय स्वतंत्रता को लेकर, ठीक है। चलिए आगे के हम लोग क्वेश्चंस को देख लेते हैं दोस्तों। क्या पूछा गया है, ऑर्गेनिक फार्मिंग इज, ठीक है। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग जो होता है इसमें कभी भी हम लोग जो है रसायन यानी केमिकल का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग सस्टेनेबिलिटी का बात करते हैं, यानी जो भी चीज़ होगा वो प्रकृति से रिलेटेड होगा और इसमें जो है कोई भी केमिकल का यूज़ नहीं करेंगे, एकदम साफ सुथरा होगा, ठीक है। इसलिए दोस्तों ये जो है ऑर्गेनिक फार्मिंग के द्वारा जो प्रोडक्शन होता है वो कम भी होता है और महंगी भी ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें जो है ज़्यादा मेहनत लगता है और इसमें आप लोग जानते हैं कि सब चीज़ ऑर्गेनिक यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो जैविक में कृषि जो है यह एक धारणीय होगा, आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन जो होगा दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Who gave the slogan of second green revolution? तो सेकंड ग्रीन रेवोल्यूशन का स्लोगन क्या था दोस्तों, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट है, आप लोग को मालूम होना चाहिए। तो ये दिया किसने था यहाँ पे पूछा गया, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही पकड़े, एपीजे अब्दुल कलाम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी दूसरी हरित क्रांति का नारा किसने दिया था, एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Chipko movement was started by, तो चिपको मूवमेंट किसके द्वारा, सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा स्टार्ट किया गया था। कहाँ किया गया था, उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट पे किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। याद रखिएगा इसको, देखिए यहाँ पे जो स्टूडेंट का क्वेश्चन भेजा हुआ था उन्होंने यहाँ पे गलत किया हुआ है, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सुंदरलाल बहुगुणा करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा, आप लोग से गलती नहीं होना चाहिए। In India first iron and steel industry was establish in the which year, ठीक है। तो फर्स्ट आयरन स्टील इंडस्ट्री का बात किया है तो ये हम लोग के अपने झारखंड राज्य के जमशेदपुर जिले में स्टार्ट हुआ था, जिसको हम लोग टाटा के नाम से जानते हैं। कब स्टार्ट हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा 1907 में, ठीक है। जमशेद जी टाटा का नाम सुने होंगे दोस्तों, तो दोस्तों याद रखिएगा 1907 में ये स्टेब्लिश हुआ था, स्थापित हुआ था। तो याद रखिएगा भारत में सर्वप्रथम आयरन स्टील कंपनी की शुरुआत कब हुई थी, 1907 में, जो कि जो आपने आप जानते हैं वो एक पार्शियन थे और वो लोग जो है काफ़ी ज़्यादा इन सब चीज़ों में ब्रिलियंट भी होते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों टाटा के वर्तमान जो है आपका जो है मालिक कौन है, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, we when we when was the first industrial policy declared, तो फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी पूछा गया तो ये तो सबको याद होगा 1948 ठीक है, तो पहली जो है औद्योगिक नीति कब घोषित की गई थी? 1948 को घोषित की गई थी, बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया economic reforms in India were started in, ठीक है, तो याद रखिएगा ये जो है 1991 को जो है स्टार्ट किए गए जब भारतीय अर्थव्यवस्था लड़खड़ाई थी। आप लोग सबसे अच्छा एक मूवी वेब सीरीज देखे होंगे हर्षद मेहता का जो है उन्होंने स्कैम जो दिखाया गया था, तो उस पर आप लोगों ने देखा कि किस तरह से हम लोग का भारतीय अर्थव्यवस्था चरमाया चरमराया हुआ था। उस समय जो है तत्कालीन फाइनेंस मिनिस्टर जो थे आपका मनमोहन सिंह, उनके द्वारा जो है लाया जाता है एलपीजी। क्या लाया जाता है? एलपीजी, यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन लाया जाता है। उस समय तत्कालीन जो है आपका वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह, जो आगे चल के प्रधानमंत्री भी बनते हैं। लेकिन जब ये उन्नीस सौ इक्यानवे का जब ये चीज़ हो रहा था, इकोनॉमिक रिफॉर्म हो रहा था, उस समय जो है भारत के जो है प्रधानमंत्री कौन थे, नीचे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। 37 में क्या पूछा गया है? At present the number of industries requiring compulsory licensing is, ठीक है, तो एट प्रेजेंट पूछा गया, लाइसेंसिंग का बात किया गया, तो दोस्तों याद रखिएगा वर्तमान में औद्योगिक लाइसेंस की अनिवार्यता चलाने वाले उद्योगों की संख्या कितनी है? पाँच है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्या बोला गया है? भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों याद रखिएगा ये कहाँ स्थित है? कलकत्ता में स्थित है, ठीक है। इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट आप लोग याद होना चाहिए। 39 नंबर देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा गया? 39 नंबर में पूछा गया डब्ल्यू टी ओ स्टैंड्स फॉर, तो W T O stands for World Trade Organization. तो इसका मुख्यालय कहाँ है आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। इसका फुल फॉर्म जो होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है। ऑप्शन नंबर जो है आपका, सॉरी ऑप्शन नंबर यहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का है, ऑप्शन नंबर टू जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने जो है अभी तक उनचालीस क्वेश्चन कर लिया और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं क्या दिया गया है, डिसइन्वेस्टमेंट मीन्स। तो डिसइन्वेस्टमेंट मीन्स पूछा गया दोस्तों, तो यहाँ पे आप सभी देख के ही समझ गए होंगे कि विनिवेश का तात्पर्य क्या होता है, invest made by private sector in public sector enterprises, ठीक है। आप जानते हैं कि इसमें क्या होता है कि बहुत सारे जो है आ, सरकारी जो है क्षेत्र खोल दिए जाते हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए, ताकि वो लोग जो है अपनी पूंजी का निवेश उसमें कर सके और इसमें उनकी भी हिस्सेदारी हो, भागीदारी हो, ताकि और मिलजुल के मुनाफा ज़्यादा कमाया जा सके, ठीक है। तो इसमें कोई बहुत कोई कंपनी क्या करती है, जो संस्थाएं होती है सरकारी संस्थाएं, वो अपना शेयर जो है प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन कर देती है। वर्तमान में जो है एल आई सी के बारे में आप लोगों ने सुना हुआ है कि उसने अपना कुछ शेयर जो है आ, पब्लिक सेक्टर के साथ, पब्लिक वाले जो सेक्टर है वो प्राइवेट सेक्टर के साथ कुछ शेयर शेयर करने के लिए बात किया गया था। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट होगा, सार्वजनिक उद्यमों में निजी क्षेत्र का निवेश, ठीक है। जो पब्लिक सेक्टर है उसमें निजी क्षेत्र, निजी सेक्टर के जब निवेश शामिल किया जाता है तो वे विनिवेश विनिवेश कहा जाता है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोगों का 40 क्वेश्चंस कंप्लीट होता है। आप लोग बताइएगा कि 40 में से आपने कितने क्वेश्चंस का आंसर करेक्ट किया है और क्या आप सभी ने मॉडल पेपर वन जो मैंने वीडियो बनाया था उसे आप लोगों ने अच्छे से देखा है या नहीं देखा। अगर आप लोग वाकई में 40 में 40 लाना चाहते हैं तो दोस्तों तो उस वीडियो को जरूर जाके एक बार आप लोग देख लीजिएगा, काफ़ी डिटेल से एक घंटा का वीडियो होगा लगभग, ठीक है। तो वो आप लोग जाके अच्छे से देख लीजिएगा ताकि आप लोग का तैयारी अच्छे से हो जाए, क्योंकि आपके पास समय काफ़ी कम है। इसके बाद आप लोगों को इंग्लिश का भी तैयारी करना है और एक दिन में तीन पेपर का एग्जाम देना है, ठीक है। तो चाहे आप आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों स्ट्रीम के स्टूडेंट हो, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज के आज ही उस वीडियो को देख के कंप्लीट कर लीजिएगा। और अगर वीडियो चाहते हैं तो कंटिन्यूअसली आप लोगों के लिए वीडियो आएगा। आप लोग किस किस सब्जेक्ट का वीडियो चाहते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिल पाए और आप लोगों के लिए और भी बेहतरीन वीडियोस लेके आ पाऊं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।